जै मातादी मित्रो, मेरा नाम है पंडित प्रकाज जोशी और स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल एस्टो आज में मित्रो आज हम चर्चा करने वाले हैं जिन लोगों की मेश राशी है, जिन लोगों का नाम का पहला अक्षर A लेटर से शुरू होता है उनकी विशेष्थाओं के बारे में आज हम चर्चा करेंगे, साथी साथ क्या A और L लेटर की कमिया है जिस कारण से वो सफलता को प्राप्त नहीं हो पाते हैं इस बारे में अपने जीवन का अपने 25 साल का एक्सपिरियंस आज मैं आपको बताऊंगा और मित्रो दो महिने पहले मैंने साल 2020 में मेश राशी वालों का कैसा होगा ऐसे 12 राशियों का भविश्यफल अपलोड किया था जो की वायरल हो गया मित्रों और 12 करोड से जादा लोग उसको देख चुके हैं और लोग मिर से बार-बार यही विंत्य करते हैं कि राशियों के बारे में अपने अनभाव को गुरुजी सांजा करें तो आज मैं आपको चर्चा करूंगा कि मेश राशिवालों के अंदर क्या विशेष्टाय होती है ए और ल लेटर के अंदर क्या विशेष्टाय होती है तो मेश राशिवाले मेहनती लोग होते हैं मेहनत बहुत करते हैं मेहनत से जराबी हिचकिचाते नहीं है निडर व्यक ये डिगे बिलकुल खड़े रहते हैं पहले चीजी यो गई और किसी का भी मेश राशी वाले बुरा नहीं सोचते हैं हमेशा लोगों को अच्छी राय देते हैं हमेशा लोगों का भले के बारे में ये सोचते हैं और काम में बहुत ज़्यादा इमानदार और सीरियस होते हैं जिनका लेटर A से और L से आता है याद रखेगा और आप अभी के आकड़े देख लीजे कि जिन भी व्यक्तियों का जो भी famous personality हैं चाहे वो अमिताब बचन है चाहे वो अमित शाह है चाहे वो अमर सिंग है उनकी personality आप देखिए कि वो मेहनती रहे हैं किसी का उनने कभी बुरा नहीं सोचा है और इमानदार व्यक्ति रहे हैं यह मेश राशी वाले यानि A और L लेटर की खासियत होती है अब उनके अवगुण क्या होते हैं कि वो नीचे ड्रॉबैक की और गिर जाते हैं मित्रों इसके ब को बार बार दोराना देखिए मित्रों मेश राशी वाले जातक और जातिका हैं मैं हर भगवान ने हर एक व्यक्ति के अंदर कुछ ना कुछ कमिया भी डाली हैं यदि मेश राशी वाले जातक और जातिका हैं अपनी कमी के उपर काम नहीं करेंगे तो अपनी कमियों को आप तो नहीं कर पाएंगे अच्छी ग्रोथ नहीं कर पाएंगे क्योंकि बार-बार मेज राशी वाले जो जातक और जातिका है जो बच्चे हैं उनके अंदर उनका जो अस्पलत का में कारण होता है कि अपनी कम्यों को बार-बार धोराना तो याद रखिएगा कि आपको जातिकाओं के साथ में यह होता है कि उनकी बॉस से अपने बॉस से कम ही बन पाती है ठीक है जी और साथी साथ जो बुद्धिमान और चातूरित तरह के लोग होते ना उनसे थोड़ा विचार में क्लेश आ जाता है अक्सर क्या होता है मेज राशी वाले जातक और करते हैं आप पे हानी पहुंचाते हैं यह अक्सर मैंने सुना है मेज राशी वाले जातक और जातिकाओं को किसी ने बरवाद नहीं किया अपनों ने बरवाद किया A और L लेटर इसलिए आपको याद रखना है जो आपकी ज़्यादा परसंता कर रहा है जो आपकी कमिया हो के बावजुद भी आपके अंदर कमी है वो और उसके बावजुद भी उसकी परसंसा कर रहा है तो याद रखेगा वो व्यक्ति आपसे कुछ चाता हो लाट में आपको धुका देगा साथी साथ अब बात कर लेतें तीसरी कमियों के बारे में कि घर की मेश राशी वाले जातक और जातिका है तीसरा जो ड्रॉबेक जो उनको असफल बनाता वो है घर की समस्याओं को गंबीरता से नहीं लेते हैं बहुत बार क्या होता है कि मेश राशी वाले जातक और जातिका है जिसका प्रारंबिक अक्छर मित्रो ए से सुरू होता है या एल से सुरू होता है वो ज़्यादा तर प्रॉफेशनल लोग होते हैं व्यापार में नोकरी में ज़्यादा अपना फोकस रखते हैं अपने काम ध्यान नहीं देपाते हैं और अंत तो गत्वा क्या हो जाता है कि घर की प्रॉबलम इतना विक्राल रूप ले लेती है कई बार डिवोस वाली स्तती हो जाती कभी कभी कभार पति-बतनी का अलगा हो तो गंबीरता से लेना पड़ेगा तो मित्रों मैंने आज चर्चा करी कि मेश राशी वाले जिनका नाम ए और एल लेटर से होता है उनके अंदर गुण बहुत होते हैं क्योंकि मैक्सिमम सेलिब्रिटियों के जो पहला अक्षर है वो ए लेटर है याद रखिएगा तो ए जिन्होंने कमाया है जो अच्छे टाइकून हुए है उन्होंने इन तीन कम्यों पर काम किया है तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोग भी इन तीन कम्यों पर काम करेंगे और जीवन को सफल और सार्थक बनाएंगे तो मित्रों अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो में कमेंट बॉक्स में लिखें कि ऐसी ही वीडियो गुरू जी हमें चाहिए ये कमेंट बॉक्स में आपका लिखना है तो आज के कारेकरम में मित्रों मुझे दीज़ादा जै मता दिमित्रों